असमंजस एक क्रॉसरोड की स्थिति है।
हम इसे भटकाव की स्थिति के रूप में भी देख सकते हैं या हमारी सफलता की यात्रा की एक महत्वपूर्ण कड़ी के रूप में।
असमंजस की स्थिति हमें चुनौती देती है कि क्या हमें निर्णय लेने की क्षमता है।
हर डिस्ट्रैक्शन की स्थिति हमें निर्णय लेने के लिए मजबूर करती है, जिस निर्णय से हमारा जीवन सफल हो सकता है। डिस्ट्रैक्शन की स्थिति एक चौराहे पर खड़े होने जैसा है, जहां अलग-अलग रास्ते हमारा ध्यान खींचने के लिए प्रतिस्पर्धा करते हैं और ऐसी स्थिति हमें सोचने का मौका देती है और सोच समझकर उस रास्ते को चुनने का अवसर देती है जो हमारी प्राथमिकताओं और महत्वाकांक्षाओं के अनुरूप है।
समस्याओं का सामना करते समय असमंजस की स्थिति एक आम बात है।
एक तरह से डिस्ट्रैक्शन को उन महत्वपूर्ण क्षणों के रूप में देखा जाना चाहिए जो हमें हमारे लक्ष्य की ओर जाने में हमारे संकल्प को और मजबूत करती है। जब एक छात्र को बहुत ज़्यादा अध्ययन करना पड़ता है तो वह विचलित हो जाता है। एक प्रोफेशनल डेडलाइन के बोझ से विचलित होता है। उसी तरह जीवन में रोज़मर्रा के निर्णय लेने में लोगों को परेशानी होती है। यह सभी पल हमें कंफ्यूज और डिस्ट्रैक्ट करती है। डिस्ट्रैक्शन विभिन्न फलों से भरी टोकरी है जिससे हम किसी एक फल को चुनने में खुद को असमर्थ पाते हैं, क्योंकि वे सभी आकर्षक हैं। अनिर्णय की स्थिति हमें विचलित करती है। डिस्ट्रैक्शन के पलों में हम आसानी से उस चीज़ के झांसे में आ जाते हैं जो तात्कालिक संतुष्टि देता है।
जीवन एक बड़ा दौड़ है और बाधाओं को पार करना मनुष्य जीवन का कर्तव्य।
एक आरामदायक यात्रा का आकर्षण हमारा ध्यान हमारे गंतव्य से भटकाने के लिए काफ़ी है, लेकिन अगर हम उन्हीं भटकाव के पलों को अपने संकल्प की मजबूती के लिए इस्तेमाल करें और हमारे पथ पर सच्चे बने रहने की हमारी प्रतिबद्धता को तीव्र कर दृढ़ संकल्प ले, तो हम अपने पथ में और प्रभावशाली तरीके से आगे बढ़ सकते हैं। क्या हमारे पास प्रलोभन का विरोध करने का संकल्प है? क्या हमारे पास जीवन के अपने चुने हुए पथ पर स्थिरता से बने रहने की क्षमता है? इस संदर्भ में डिस्ट्रैक्शन को हम अपने अनुशासन की परीक्षा के रूप में देख सकते हैं, ताकि हम अपने चुने हुए मार्ग के प्रति समर्पण को और मजबूत कर सकें। डिस्ट्रैक्शन का एक कारण यह है कि हम अपने आप में पूर्णता महसूस नहीं करते हैं। हम बाहरी वैलिडेशन पर ज़्यादा निर्भर रहते हैं। जब हम भविष्य की चिंता से ग्रसित रहते हैं तो डिस्ट्रैक्शन के शिकार हो जाते हैं।
फिर ऐसा काम भी है जिनमें हाई फोकस और उच्च मानसिक क्षमता की आवश्यकता होती है और ऐसे काम से बचना हमारी स्वाभाविक प्रवृत्ति है। मल्टीटास्किंग एक अच्छा उदाहरण है जहां हम ध्यान केंद्रित नहीं करते हैं और एक ही समय में कई चीज़ें करने की कोशिश करते हैं। अक्सर खराब समय प्रबंधन के कारण मल्टीटास्किंग की आवश्यकता उत्पन्न होती है।
हमारा फोकस समस्या सुलझाने में होना चाहिए।
इन सब का उपाय यह है कि अपने उद्देश्यों के प्रति आश्वस्त और सजग रहे। हमारे पास एक स्पष्ट लक्ष्य होना चाहिए। जब किसी के पास स्पष्ट लक्ष्य होता है तो वे आत्म प्रेरित होते हैं और लक्ष्य के प्रति प्रतिबद्ध रहते हैं। डिस्ट्रैक्शन यह दर्शाता है कि हमें निर्णय लेने की क्षमता को और विकसित करना है। प्रत्येक चौराहे पर निर्णय लेने की आवश्यकता होती है।
हमारा सकारात्मक दृष्टिकोण ही हमें सफलता दिला सकता है।
हमें अपने जीवन को एक सही स्ट्रेटजी से सही पथ पर आगे बढ़ाना पड़ेगा, तभी हम लक्ष्यों को प्राप्त कर सकते हैं। डिस्ट्रैक्शन से घबराएं नहीं, बल्कि इसको आगे बढ़ने की सीढ़ी बनाएं। इस प्रस्तुति को देखने के लिए धन्यवाद।